हेलो एवरिवन कैसे आप सब आई होप आप सभी ठीक होंगे अपनी जगा पर एंड येस आज की इस वीडियो में मैं शेयर कर रही है बहुत ही एक प्रोफेशनल से आई मेकप जिसमें मैं आपको सिखाऊंगी कि आप ग्लिटर के साथ हाफ कट क्रीज कैसे क्रियेट कर सकते है और किस तरीके से शेडो को ब्लेंड करना है अलग-अलग कलर्स को लेयर अप करना है तो अगर आप सीखना चाहते हैं तो वीडियो को एंड दक पुरा देखेगा और यू हो तो सब्सक्राइब कर लेना विद बेल आइकन तो चली वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो सबसे पास नहीं है तो आप इस कलर का आईशेडो भी ले सकते हैं ठीक है तो एक फ्लाट ब्रश लेना है आपने इस तरीके सा फ्लाट और थोड़ा सा आगे से फलफी होना चाहिए इस तरीके से सबसे पहले आपको शेड पैक करना है और इस तरीके से सर्कुलर मोशिन में हम ब्ल कैसे apply करना है पहले pack करना है and then circular motion में उसको blend करना होता है तो यही procedure है इसी तरीके से आपको shadow को place करना है ठीक है यह जो brush है यह whatsapp beauty का brush है ठीक है तो then secondly अभी मैंने apply कर लिया है then इस तरीके से आपको fluffy सा brush लेना है and जो इसके edges है अब मैं उसको circular motion में इस तरीके से blend कर रही हूँ ठीक है तो यह eyeshadow का edges है यह वाला अभी उसको मैं circular motion में और left right motion में हम इसको बहुत हलकी हातों से blend करेंगे उसके बाद यह वाला palette लिया है मैंने makeup revolution का उसमें से red hot shade ले रही हूँ इसको में यह जो हमारा first shadow का जो edge था border है ना उसके उपर हम shade को pack करेंगे और इस तरीके से blend करेंगे ठीक है तो थोड़ा थोड़ा product लेना है dust off करना है बहुत ज़ादा एक साथ हमें बिल्कुल भी नहीं लेना है इससे आपका eye makeup patchy हो जाएगा muddy हो जाएगा ठीक है और बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा तो इस तरीके से हम slowly slowly place करेंगे पहले shade को ठीक है इस तरीके से एं circular motion में blend करना start करेंगे ताकि वो first shade के साथ अच्छे से merge हो जाए और color एक सा लगे जैसा ना लगे कि हमने दूसरा color उपर ही लगा दिया है तो हमारा main मकसद क्या है कि हमें shadow को सबसे पहले first shade के ओपर place करना है then उसको हमें blend करना है place करने के बाद ठीक है and then brush को थोड़ा सा ना अपने आप कौन सा भी पुराना सा रुमाल लेकर brush को clean कर सकते है ठीक है जब आप अच्छे से place कर लेंगे shadow को then आपको circular motion and left right motion में blend करना है उसके लिए आप कोई भी flat fluffy या fluffy सा brush ले सकते हैं जैसा मैंने ये वाला brush लिया है and इसको मैं अभी left right and circular motion में बहुत हलके हातों से आपको blending करनी है ठीक है brush को बहुत आगे से नहीं पीछे से पकड़ना होता है हमें ठीक है तो इस तरीके से हम इसको हलके हातों से blend करेंगे ठीक है इस तरीके से so guys अगर आपको video helpful लग रही है तो like जरूर कर देना और जो जो eye makeup follow कर रहा है यहां तक मुझे comment करके जरूर बताना उसके बाद यह lighter shade लिया है इसको अभी मैं इस shade के साथ अभी blend कर दूँगी directly circular motion में इस तरीके से ठीक है so अगर आप चाहते हो तो आप eye makeup एरे साथ follow भी कर सकते हो ठीक है तो आप eye makeup सीख भी लोगे कैसा करना है ठीक है ठीक है तो पहला और दूसरा shade हमको deepen up करना पड़ेगा तो सबसे पहले मैं red वाला shade ले रही हूँ fluffy brush पे इन्हीं इसको मैं circular motion पे blend कर लोगी इस तरीके से purple के shade की उपर ही ठीक है तो यह अच्छे से merge हो जाएगा ठीक है तो इस तरीके से हम उसको blend कर लेंगे तो आप देख सकते हैं बहुत ही ज़ादा अच्छे से blending हो चुकी है यहाँ पर अब हम क्या करेंगे हमारा जो अभी पहला shade है purple color का उसको भी हम blend करेंगे ठीक है मैं वही pigment ले रही हूँ आप eyeshadow palette में से यह shade pick कर सकते हैं जो भी आपके पास palette होगा दिन उसके बाद इसको हम pack करेंगे and then circular motion में blend कर लेंगे ठीक है इस तरीके से इतना होने के बाद फिर से हम अभी जो purple का edges था उसको red shade का जो edge है उन दोनों का हमको blend करना है color ठीक है ताकि वह एक सा लगे तो यहां पर मैंने red वाला shade फिर से लिया है purple के edges पे blend करने के लिए circular motion में left-right motion में इस तरीके से बहुत हलके हातों से करेंगे ठीक है उसके बाद फिर से मैंने yellow shade लिया एक अच्छे fluffy brush के उपर बढ़ा वाला इन circular motion में इसके edges को blend करें जो red shade है ठीक है इस तरीके से अभी हां तक हमारा हो गया है अभी हम क्रीज को कट करेंगे उसके लिए मैंने garnier का micellar water लिया है micellar water ठीक है और मैंने yearbird के help से इसको कट किया इस तरीके से अगर आप एक beginner हो आपको नहीं पता है तो मुझे comment करके बताना तो बिगिनर्स के लिए कैसे कट क्रीज करना है मैं वो भी टुटोरियल आपके साथ शेयर करूंगी ठीक है सो इस तरीके से मैंने yearbird के help से इसको clean कर दिया है ठीक है देन हम concealer से उसको यह करेंगे क्रीज को cut करेंगे ठीक है एक बार यह अच्छे से neat and clean हम कर ले space को black canvas create करेंगे हम यहाँ पर ठीक है दिन उसके बाद यहाँ पर थोड़े से edges को में blend कर रही हूं concealer apply करने से पहले तो यहाँ पर बहुत ही कम amount में हमें concealer लेना है कोई भी flat brush ले सकते हो आप इस तरीके से थोड़ा थोड़ा concealer लेकर आपको करना है तो इस तरीके से अब हमने जो shape create किया है उसको follow करते हुए हम concealer को apply करेंगे इस तरीके से ठीक है यहाँ पर हम blank canvas create करेंगे तो फिर यहाँ पर हम कोई भी eyeshadow हो shimmer हो glitter हो हम उसका application अच्छे से कर सकते है अगर आप clean नहीं कर होगे जो सर्फ base है हमारा और कोई भी concealer cutting करके apply करोगे तो इतना अच्छा नहीं आपका eye makeup लगेगा ठीक है उसके बाद यहाँ पर मैंने वही purple लिया है pigment and edges के यहाँ मैंने blend कर लिया है ठीक है और यह जो brush है यह bougie beauty का है तो इस तरीके से हम blend करेंगे और जो मैंने shade लिया है quantity में लेना है और वही पर place करके वही पर कोशिश करें blend करने की बहुत हमें उसे अंदर तक नहीं लेके जाना है क्योंकि वहाँ पर हम next shade को place करने वाले है ठीक है तो यहाँ पर बहुत ही कम quantity आपको लेना है और blending करनी है इस तरीके से अगर आपको background में कोई noise आ रहा है तो so sorry वह बहार हो रहा है घर के और उसका तो कुछ नहीं कर सकते उसके बाद मैंने यह blue color का pigment लिया है sky blue color का है यह फिरोजी कुछ type का color है इसको मैं अभी place कर रही हूं तो यहाँ पर हमें जो हमनी concealer apply किया है इसको powder से set नहीं करना है हम directly place कर रहे हैं इसको तो आप कोई भी eyeshadow place कर सकत यहाँ पर ठीके इस तरीके से तो यह stickiness जो है इससे क्या होगा हमारा shadow बहुत अच्छे से place हो जाएगा so कभी आप अगर shimmer को भी place करते हो या pigment को तो इस तरीके से आप concealer को बिना powder से set करे apply करे बहुत अच्छा effect देता है then edges को blend करेंगे हम यहाँ पर इस तरीके से ताकि कोई भी harshness ना रहे and सब अच्छे से merge हो जाएक दूसरे के साथ उसके बाद fluffy brush से सिफ edges को blend करेंगे जादा कुछ नहीं असके बाद सबा ब्यूटी का मैंने glitters लिया है यह glitter chunk है so इनका जो website है Instagram पर इनका page है तो आप वहाँ से purchase कर सकते है बहुत यह अच्छा glitter है glitter chunk उनके पास और range में आपको मिल जाएगा link description box में मैं mention कर दूगी तो आप वहाँ से purchase कर सकते है ठीक है आप directly DM करके पूछ सकते है then मैंने लगा लिया है glue and उसके उपर glitters को मैं place कर रही तो आपको जितना glitter chunk चाहिए यह normal glitter अगर आप अपलाए कर रहे हो तो आप अपने हिसाब से उसको place कर सक होना तो आखों की नीची loose powder जरूर अपलाई करें ठीक है ने तो वह फैल जाएगा आपके skin पे न स्टिक हो जाएगा and remove होना बहुत मुश्किल है से आपका base अगर आपने पहले किया है तो वह खराब हो सकता है उसके बाद lower lash line में मैंने yellow shade अपलाई किया है सबसे पहले lighter shade उ मैंने उसको blend कर रही हो मैं यहां पर इस तरीके से उसके बाद purple shade अभी लगा रही हो मैं इसको भी blend कर लूँगी and then again सब अच्छे से blend out कर लेंगे यहां पर ताकि कोई भी harshness ना रहे ठीक है उसके बाद sugar का मैंने liner लिया है and इस तरीके से मैं अभी wing create कर लूँगी ठीक है त shape जो है उसकी खराब हो जाती है then इस तरीके से बहुत लोगों का होता ही होगा तो ऐसे टाइम पर आपको क्या करना चाहिए वो मैं इस वीडियो में पताऊंगी अगर आपका गलती से कभी liner इधर उधर हो जाता है तो immediately हमें react नहीं करना इस तरीके से उसको थोड़ा सा dry out हो वात आपने concealer को tap करना है ठीके बहुत ही कम quantity में अब उसको हम concealer को dry out होने जहेंगे ठीके पहले liner को dry out होने देना है then concealer को dry out होने देना है and जोभी आपका shadow था उसको में पेक करना है औんだ करना है बहुत ही आपके हातों से बहुत ही कम quantity तो इस तरीके से आपका ये problem solve हो जाएगा ठीक है, तो अगर आपको वीडियो अभी तक helpful लग रहा हो गाईस और आपने like नहीं किया है तो ज़रूर like करिएगा and subscribe कर लेना, क्योंकि ऐसी और भी वीडियोज आने वाली है मेरे चानल पर जहाँ पर मैं आपको बहुत सारे eye makeup सिखाऊंगी professional eye makeup क्योंकि मैं खुद एक certified makeup artist हूँ so यहाँ पर आपको makeup सीखने के लिए मिलेगा, ठीक है different, different, तो आप जल्दी से subscribe with bell icon and all click करना तभी आपको सभी वीडियो का notification मिलेगा ने, तो फिर वीडियो जब मैं upload करूँगी आपको नहीं मिलेगा और miss हो जाएगा तो आप सीख नहीं पाओगे, ठीक है, तो यहाँ पर मैं आपको free में सिखा रही हूँ ठीक है, ने तो actual मैं मैं online classes भी लेती हूँ जहाँ पर मैं सिखाती हूँ so, यहाँ पर मैंने false eyelashes Hena की लगाई है, Hena Beauty की lashes है, यह भी Instagram page पर आपको मिल जाएगा, Instagram पर इनका website है, ठीक है Instagram पर इनका page है, वहाँ पर आपको मिल जाएगी इनकी lashes then highlight apply कर ले, inner corners and brow bone पर and इस makeup को complete किया है, हमने so, guys, यह मेरा final look है अब देख सकते हैं, बहुत ही professional तरीके से इस look को मैंने complete किया है and बहुत ही beautiful सा look लग रहा है, यह as you can see so, आप इसी तरीके से create कर सकते है जैसे मैंने step by step बताया है, कि आप कैसे eye makeup कर सकते हो half cut crease, I hope आपको helpful लगी होगी video, अगर आपको helpful लगी हो और अगर आपके कोई friends हो, जिनको eye makeup सीखना है so, share कर देना, अगर new हो तो subscribe कर देना subscribe करके all जरूर क्लिक करना, ताकि आपको notification कोई भी miss ना हो और अगर आपको आज का video पसंद आया हो, make sure video को like जरूर करे share कर लेना friends के साथ, जिनको जरूरत है, जो सीखना चाहते है ठीक है, and yeah, मैं मिलूंगी आपसे अपने next video पे and मुझे instagram पर भी follow कर सकते हैं, आप link description box में मिल जाएंगी and glitters के link भी, so I'll see you in my next video guys, bye bye